आज की इस डिजिटल कक्षा में आप सबका स्वागत है। मैं परवीन सुल्ताना के G B V Wargal Siddipet ज़िले से हूँ।
प्रणाम बच्चों, आज के इस वीडियो द्वारा सीखेंगे संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में कितने संयुक्त व्यंजन हैं, वे किन दो व्यंजनों के योग से बने हैं तथा उच्चारण स्थान के बारे में सीखेंगे। आज के इस वीडियो में प्रथम क्ष और त्र संयुक्त व्यंजन को लिखना तथा उच्चारण करना सीखेंगे। क्ष और त्र संयुक्त व्यंजन के प्रयोग से बने कुछ शब्दों को उदाहरण के रूप में सीखेंगे। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं। संयुक्त व्यंजन। संयुक्त का अर्थ है जुड़ा हुआ या मिला हुआ। परिभाषा को अगर हम देखें तो दो अलग अलग व्यंजनों के परस्पर संयोग या मेल से बने व्यंजन को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। वर्णमाला में इनकी कितनी संख्या है? चार। वे क्या हैं? वे हैं क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। किन दो व्यंजनों के योग से संयुक्त व्यंजन बना है तथा उसके उच्चारण स्थान के बारे में जानेंगे। संयुक्त व्यंजन क प्लस श के योग से क्ष संयुक्त व्यंजन बना है, जिनका उच्चारण स्थान कंठ तथा मूर्धा है। त प्लस र के योग से त्र संयुक्त व्यंजन बना है, जिनका उच्चारण स्थान दंत तथा मूर्धा है। ज प्लस य के योग से ज्ञ संयुक्त व्यंजन बना है, जिनका उच्चारण स्थान तालु तथा तालु है। श प्लस र के योग से श्र संयुक्त व्यंजन बना है, जिनका उच्चारण स्थान तालु तथा मूर्धा है। तो आज के इस वीडियो में हम सर्वप्रथम क्ष और त्र संयुक्त व्यंजनों के बारे में जानेंगे। क्ष और त्र संयुक्त व्यंजन लिखना तथा उच्चारण करना। तो बच्चों स्क्रीन पर देखिए, यह कौन सा अक्षर है? इस अक्षर को हम क्ष कहते हैं। तो देखिए इसे किस प्रकार से लिखा जाता है। जी हाँ, इस प्रकार से लिखा जाता है। इसे क्या कहते हैं? क्ष। फिर से कहिए क्ष। इस संयुक्त व्यंजन को क्या कहते हैं? क्ष।
तो हम क्ष संयुक्त व्यंजन से बने कुछ शब्दों को हम यहाँ पर सीखेंगे। तो सर्वप्रथम देखेंगे क्ष। क्ष से क्षण। क प्लस श प्लस अणा के योग से क्षण शब्द बना है। अगला शब्द क्षीर। क प्लस श प्लस ई की मात्रा प्लस र के योग से क्षीर शब्द बना है। क्षेत्र। क प्लस श प्लस ए की मात्रा प्लस त्र के योग से क्षेत्र बना है। क्षत्रिय। क प्लस श प्लस त्र प्लस ई की मात्रा प्लस य के योग से बना है। क्ष वाले शब्दों पर गोलाकार लगाओ जैसा एक छोटा सा कार्य अब हम यहाँ पर कर कर क्ष अक्षर को पहचाना सीखेंगे। तो पहला देखिए रक्षा, रस, नस, शक। तो इन शब्दों में क्ष वाला शब्द कौन सा है? रक्षा। तो रक्षा शब्द पर गोलाकार लगाएंगे। दूसरे उसमें श्राप, पत्र, क्षमा, आज्ञा। तो इनमें क्ष वाला शब्द कौन सा है? क्षमा। क्षमा शब्द पर हम गोलाकार लगाएंगे। तीसरे में जमा, कमा, काश, कक्षा। तो कक्षा पर हम गोलाकार लगाएंगे। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं। यह स्क्रीन पर दिखाई दे रहा जो अक्षर है इसे क्या कहते हैं? त्र। इसे किस प्रकार से लिखा जाता है देखिए। हाँ, इस अक्षर को फिर से मेरे साथ दोहराइए। क्या कहते हैं इसे? त्र। ये कौन सा संयुक्त व्यंजन है? त्र। त्र संयुक्त व्यंजन से बने कुछ शब्दों को अब हम यहाँ पर सीखेंगे। त्र से त्रुटि। त प्लस र प्लस ई की मात्रा प्लस ट के योग से त्रुटि शब्द बना है। तो अगला शब्द क्या है देखिए, त्र से त्रिकोण। ई की मात्रा प्लस त प्लस र प्लस क प्लस ओ की मात्रा प्लस अण के योग से त्रिकोण बना है। त्रिदल। ई की मात्रा प्लस त प्लस र प्लस द प्लस ला के योग से त्रिदल शब्द बना है। कहिए बच्चों, इसे क्या कहते हैं? त्रिदल। अगला शब्द त्राही।
त प्लस र प्लस आ की मात्रा प्लस इ की मात्रा प्लस ह के योग से यह शब्द बना है। अगला शब्द नेत्र। न प्लस ए की मात्रा प्लस त प्लस र के योग से नेत्र बना है। त्र वाले शब्दों पर चतुरस्राकार लगाओ। अब त्र अक्षर को हम यहाँ पर पहचानेंगे, त्र अक्षर वाले शब्द को। तो देखिए, पहले में त्रुटि, रोटी, क्षेत्र, क्षेत्र। तो इसमें त्रुटि, क्षेत्र दो त्र से बने शब्द हैं। अगले में देखिए, रक्षा, रस, नस, शत्रु। शत्रु पर अब हम यहाँ पर चतुरस्राकार लगाएंगे। तो बच्चों लगाइए। तीसरे में देखिए, श्राप, पत्र, क्षमा, आज्ञा। जी हाँ, पत्र पर हम यहाँ पर चतुरस्राकार लगाएंगे। इस वीडियो द्वारा सीखा, हमने क्या सीखा? देखिए, संयुक्त व्यंजन के बारे में सीखा। हिंदी वर्णमाला के चार संयुक्त व्यंजन कौन से हैं सीखा। वे किन दो व्यंजनों के योग से बने हैं तथा उच्चारण स्थान के बारे में सीखा। इस वीडियो में मुख्य रूप से क्ष और त्र संयुक्त व्यंजन को लिखना तथा उच्चारण करना सीखा। क्ष और त्र संयुक्त व्यंजन के प्रयोग से बने कुछ शब्दों को उदाहरण के रूप में सीखा। क्ष और त्र संयुक्त व्यंजन से बने शब्दों को कार्य के द्वारा पहचानना सीखा।
आशा करती हूँ आज का यह वीडियो आप सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।